भारती करकेट कंट्रोल बोर्ड नए ई-गेमिंग कंपनी MPLA स्पोर्स को टीमीडिया का नया किट स्पॉंसर और आधिकार एक वियापारिक भागिदारी बनाये जाने की घुशनगी भारत के अगामी ऑस्टेलिया दोरे के साथ MPLA स्पोर्स PCCI के साथ इस साज़िदारी की शुरुबात कर रहा है MPLA स्पोर्स के साथ PCCI ने 3 साल का करार किया है जो की नॉमबर 2020 से दिसंबर 2013 तक चलेगा दरसल आपको बताते PCCI के अध्यक्ष सारव दावली ने कहा 2023 तक भारते पुरुश और महीला राश्टे कर्केट टीम के लिए किट प्रियोजब के रूप में MPLA स्पोर्स की नियुकती के साथ भारते किर्केट के लिए एक नए युक की गोशना करते हुए मैं खुशी हो रही है ये करार भारते किर्केट के लिए एक नए युक की शुरुवाद है इस साज़ेदारी का उद्देश उच्छ फंडवता वाले इमान भारते किर्केट टेंस तक पहुँचना है वहीं आपको बताते हैं इस करार के तहरत भारत के सीनियर पुरुश और महिला कर्केट टीम तता अंडर 19 कर्केट टीम में भी शामिल है इस साज़ेदारी का उद्देश उच्छ फंडवता वाले भारती कर्केट फंड मर्चनडाइज तक पहुँच को आसान बनाना है जिसमें देश में ही नहीं बलकि विश्विस्तर पर कर्केट प्रेमियो के लिए प्रतिसिस्ट भारती कर्केट टीम की जर्सी शामिल है L.A. News Don't Report